नवस्कार आप देख रहे हैं संचार नियूस 36 ट्रोयटा फर्दवाज शोरूम में अर्बन क्रूजर हाई राइडर गाड़ी की लॉंचिंग की गई इस मौके पर 36 ट्रोयटा शोरूम के चेर्मन जर्पी नागर ने रिबन काट कर गाड़ी की लॉंचिंग की चेर्मन इस किलोमेटर की एवरेज में यह कारी देती है जो कि अन्य लगजरी गारियों के तुलना में बहुत जादा है मारा देश की सबसे पहली हाई राइड गारी है जो इतनी मालेज के साथ चलती है सबसे जादा खास्यत की बात यह है कि यह गारी एलेक्ट्रिक और पेट्रोल परचोने लगती है और सबसे बड़ी बात गारी को किसी बहारी चार्जिंग की आवश्यक्ता नहीं होती गारी स्वहमी वैट्रि चार्ज करने की श्रमता रखती है अगर गारी की कीवत की बात करें तो बंदला लाग से गारी की कीवत शुरू होती है जो उसको अभी सभी सब्सक्राइब के लोग असानी से करें सकते हैं आये दिखाते हैं आपको ये पूरी रिफूर अचार्ज करते हैं इस सेग्में की पहली गाड़ी है जो हाइब्रेड है और इस सारी जो आधूनिक सिस्टम है सब इंक्लूज है जो बहुत पैसे वाली गाड़ी होता हूं सारे सिस्टम इस बैठने की शुरूदा बहुत अच्छी है आपकी जो सन्रूफ है फुल संदूब है फुल है इस सेग्मेंट की तोयोटा कंप्री नहीं गाड़ी लॉंच करिए इसके बार में आपको क्या पहाना है इसकी माइलेज क्या है यह चेंज की मतलब इतनी खास क्यों है जो यह गाड़ी टोयटा ने लॉंच करिया आप रिस्पॉंस देख के बहुत ही एक्साइटेड है अब तक किसी भी कोई भी मैंट्वेक्ट्र प्रवाइड नहीं कर पाया है वो टोयटा ने दिया है यह अभी तक हाइड में आता था हाइब्रेज इसका सबसे अच्छा है पोर्ट जमेरेशन हाइब्रेड मना जाता है यह क्या कुछ खासियत रहने जारी इसकी खासियत हाइ वो एक तो कार्वन डेक्साइड 50% डिड्यूस कर देता है और मैलेज इसकी डबल कर देता है क्योंकि यह 50% बैटरी के उपर चलता है आपका इसमें राउंड 25 की मैलेज आपको देगी एक किलोमेटर में दूसरा आपको कहीं से भी इसको बाहर से एक्स्टेंगल चार्ज न सब्सक्राइगी आपको कुछ नहीं पता चलेगा सिर्फ ओन बोर्ड आपको डैश बोर्ड पे दिखेगा अधरवाइज इसका कोई आपको जार पैसा नहीं साइलेंट केबिन बिल्कुल एक तम स्मूर्ड आप आराम से मूजिक सुनिए कोई आपको टेंशन फ्री नहीं है टया थे थे नहीं